ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं पाइसेस साइन के लिए, जिसमें हम देखेंगे कि आने वाला हफ्ता आप सब लोगों के लिए क्या ब्लेसिंग्स लेकर आ रहा है। एक जनरल रीडिंग है और सभी के लिए जो इस टाइम वीडियो को देख रहे हैं। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक शेयर एंड कमेंट कर सकते हैं। और बाकी की जो डिटेल्स है अपॉइंटमेंट के लिए वो ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए पाइसेस देख लेते हैं ओवरऑल एनर्जी जो आने वाले समय में है वो कैसी रहने वाली है, आइए देख लेते हैं। सो, PISCES के लिए ओवरऑल एनर्जी क्या रहने वाली है for the coming time of course. Okay, the thinking women. So इसका मतलब ये है uh, कि पाइसेस रिगार्डलेस कि आप मेल हैं या फीमेल, कोई भी वीडियो को देख रहा है, ठीक है, जेंडर कोई भी हो, और ऐसा लगता है इट्स अबाउट स्टेपिंग फॉरवर्ड, ठीक है, और कुछ सोच विचार चल रहा है। uh, मुझे ऐसा लगता है ये एक एक्सपेंशन मोड है, ट्रांसफॉर्मेशन का समय। ऑफ कोर्स बहुत कुछ बदल रहा है आपकी लाइफ में। ऐसा लगता है एक स्टॉर्म, यहाँ पे हमारे पास स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड आ रहा है, इसका मतलब बहुत से बदलाव आप महसूस कर सकते हैं, ठीक है, आने वाले समय में। शायद हो सकता है इंट्यूटिवली आपको ये अंदर ही अंदर फील हो रहा है और आने वाले समय में और ज़्यादा हो सकता है। सो, हमारे पास यहाँ पे इलेवन नंबर आ रहा है, टेन नंबर आ रहा है, ठीक है। कुछ के लिए हो सकता है कि NOVEMBER मंथ आपके लिए काफ़ी चेंजेस लेके आ रहा है। नाउ स्टॉर्म का मतलब होता है कि sudden sudden shift, sudden move किसी भी स्फेयर में, चाहे रिलेशनशिप हो, करियर हो, फाइनेंस हो, जॉब हो, it's like things shaking up, ठीक है। अब ऑफ कोर्स वो गुड वे में भी हो सकती है, या आपको लग सकता है कि ये अरे ये क्या हो रहा है, आप ऐसा फील कर सकते हैं। बट मुझे ऐसा लगता है लाइक अ हैवी ट्रांसफॉर्मेशन, और आपको कुछ डिसीजंस लेने पड़ सकते हैं अपनी लाइफ को लेके, अपने करियर को लेके, रिलेशनशिप को लेके, फॉर एनीथिंग कुछ डिसीजन लेना पड़ रहा हो आपको आने वाले समय में कि इधर जाएँ कि उधर जाएँ, you know confusion हो किसी किसी भी मैटर को लेके कि मान लीजिए कि इस साइड फॉलो करें या वो साइड फॉलो करें, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी भी हमारे पास आ रही है of course for the Pisces, lovely Pisces. और ऑफ कोर्स uh, आप चूज़ करने वाले हैं अपने हार्ट, uh, जो भी फीलिंग्स हैं, जो भी इमोशंस हैं, so you are going to choose that. और दिल का रास्ता ही आई थिंक you know भगवान जो है वो आंसर करते हैं when you stay connected, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स pisces, अगर आपने बहुत बुरा टाइम निकाला है पहले या इमोशंस लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप दिल से सोचना बंद कर दें, दिमाग से ही सोचें, ऐसा नहीं है। और uh, कि कहते हैं ना आप खुद को मत बदलिए, हाँ ऑफ कोर्स आप अपने में चेंजेस ज़रूर ला सकते हैं और to move forward in life, but of course emotions, मुझे ऐसा लगता है Pisces all about emotion, love, angel of love का कार्ड आ रहा है, तो दो, जो दिल कहेगा वो चीज़ फॉलो करेंगे, ठीक है। ऐसा हमें pisces के लिए एनर्जी दिखाई दे रही है। So such a wonderful energy अभी फ़िलहाल जो दिखाई दे रहा है। चलिए अब हम थोड़ा रिलेशनशिप सेक्टर की बात कर लेते हैं। <clears throat> Following your heart, you know, following your heart, वो चीज़ हमें दिखाई दे रही है। मतलब दिमाग से बहुत सोच लिया तो I think अब आप वो डिसीजन लेंगे जो आपको लगेगा लाइक कि you know following the heart of course. तो it's a good energy दो। चलिए ये हमें दिखाई दे रहा है आने वाले समय में pisces के लिए। अब थोड़ा लव लाइफ के लिए देख लेते हैं कि pisces की लव लाइफ जो है वो आ, किस तरीके से आ, चल रही है, ऑफ कोर्स क्या चल रहा है सिचुएशन। ओके, सो हमारे पास यहाँ पे आ, थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट दिखाई दे रही है। ओके, डिसअपॉइंटमेंट कि शायद आपको लगता है कि सब कुछ आप हार चुके हैं या अब कुछ हो नहीं सकता। बट अगर मैं इस कार्ड को एक्सप्लेन करने जाऊंगी तो ओ my God, such so much to explain, कितना कुछ एक्सप्लेन कर सकते हैं इस कार्ड को देख के। You know five of cups, आप डिसअपॉइंटेड हैं, आप सिर्फ उन चीज़ों को देख रहे हैं जो आपके सामने हैं, जो पूरी नहीं हुई हैं आपकी विशेज़। मान लीजिए कि आप एक रिलेशनशिप का सपना लेके बैठे हैं और वो सपना बार बार टूट जाता है, तो आप सिर्फ उन आ, जो सपने टूटे हैं सिर्फ उन्हीं को देख रहे हैं, बट भगवान ने पीछे आपके लिए कुछ सोच रखा है। टू ऑफ कप्स पीछे भी है, आगे थ्री हैं, स्पिल्ड कप्स हैं जो गिरे हुए हैं, पीछे टू हैं। That means कि two of two of cups, आपको पता है ना टू ऑफ कप्स का मतलब क्या होता है? लव, रिलेशनशिप, बॉन्ड, प्यार, मोहब्बत, ठीक है। एक होता है कि आपने ये सोचा कि ये पर्सन आपके लिए अच्छा है और वो आपका सपना टूटा है, और एक है मतलब उस पर्सन ने आपको धोखा दिया, और एक है कि जो भगवान ने आपके लिए डिसाइड किया है और जो उनको लगता है कि येस you deserve. अब आप किस चीज़ की तरफ जाएंगे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बस सोच के देखिएगा, तो वो चीज़ है। So wait for the turn, मैं आपको ये बोलूँगी। चलिए ओके, आपकी एनर्जी हम चे-, अगर चेक करें, स्टिल pisces जो है वो लव नहीं छोड़ सकते। देखिए क्वीन ऑफ कप्स एनर्जी, चाहे आप वेट ना कर रहे हो या कर रहे हो, अंदर ही अंदर है एक मन में, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए कर रहे हो, जनरली भी कर रहे हो, ठीक है। बहुत कुछ चेंज हुआ है आपके अराउंड pisces, बहुत कुछ चेंज हुआ है, आप भी चेंज हुए हैं, आपके जो इमोशंस हैं वो मुझे लगता है चेंज हुए हैं, fluctuate, but still there is room. मुझे ऐसा लगता है आप वो जो कप ऑफ लव है वो अभी भी आ, वो पूरा फुल है टू, आपको लगता है कि यस मतलब you know रेडी टू हैंड ओवर, मतलब किसी को आ, वो जो offer, you know, offer of love, but हो सकता है आप वेट कर रहे हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन मुझे दिखाई दे रही है, चेंज दिखाई दे रहा है एक आपके राउंड, बट जो लव है वो है ही है, ठीक है। ऑन द अदर हैंड आपके जो पार्टनर हैं, देखिए कोई है, आ, कोई हो सकता है यंगर एनर्जी, यंगर पर्सन, या है कोई, अभी यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, पास्ट पर्सन कोई है जो प्लेयर एनर्जी में है, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे हमारे पास वो नाइट ऑफ वॉन्ड्स। सो ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा ऑन ऑफ करते हैं और अभी भी ये वो सिचुएशन चल रही है, ठीक है, आपकी लाइफ में। और ये पर्सन है, इनकी प्लेयर टेंडेंसी है। इस पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या है, इट्स अबाउट क्लोज्ड ऑफ। अभी वो फ़िलहाल कोई एक्शन नहीं लेने वाले हैं, चुप करके बैठे हैं, ठीक है। फोर ऑफ सोर्ड्स का मतलब होता है कि स्लीपिंग मोड, ठीक है। और फ्यूचर में क्या हो सकता है, आई थिंक इट्स अबाउट कि मूविंग फॉरवर्ड। मुझे लगता है पाइसेस आप मन बना चुके हैं आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। अब आपको लगता है कि आए तो आए, ठीक है, नहीं आए तो you are ready to move forward. मुझे ऐसा लग रहा है कि chariot is about forward movement, ठीक है, वो चीज़ है। एंड मूविंग एम्परर एनर्जी आ रही है। तो ये जो पर्सन है, आई थिंक इट्स अबाउट, इनको बार बार वेकअप कॉल दी जा रही है, बट हो सकता है कि ये शायद हो सकता है कि डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, डिसीजन मेकिंग इनकी बहुत पुअर है, ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं, बहुत कुछ बोलना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, बट कुछ नहीं कर पा रहे हैं ये, क्योंकि ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। ये ऐसी किसी सिचुएशन में है, चाहे तो वो हो सकता है मैरिड हो या ऑलरेडी कोई डिवोर्स, सेपरेटेड, बट येस ये पर्सन कुछ डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। और पाइसेस है ready to move, and when you are ready to move forward तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? ये क्वेश्चन आपका होगा कि जब आप मन बना लेते हैं टू मूव फॉरवर्ड तो इस पर्सन का मूव आपकी तरफ क्या होगा? Okay, heart to heart conversation, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये आपसे कुछ बात कर सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे चिल्ड्रन, एक तो या तो हो सकता है इस पर्सन में बचपना बहुत है, एज में यंग है आपसे, या ये हो सकता है कि your love life is affected by children, किसी के बच्चे हैं, बच्चों की वजह से आप डिसीजन नहीं ले पा रहे, आप मैरिड हैं, आपके बच्चे हैं, इस वजह से ये पर्सन हो सकता है ये पर्सन सिंगल है, मतलब कोई सब डिवोर्स हो चुका है, ऐसा कोई कनेक्ट यू नो सिचुएशन है, तो इस वजह से कोई नहीं ले पा रहे। बट येस ऑफ कोर्स ये चीज़ हो सकती है। Forgiving and learning, release your ex का कार्ड आ रहा है, इसका मतलब टाइम आ चुका है to release, time to clear the energy, ठीक है। और Pisces I think you need to focus on yourself, okay. और uh, आपकी तरफ वो कनेक्शंस आते हैं बार बार, you need to free yourself, आप अपने आप को फ्री कीजिए फ्रॉम uh, what, किस चीज़ से, uh, किसी पे को डिपेंडेंट नहीं होना, किसी से कोई एक्सपेक्टेशन, ऑफ कोर्स आप ये कर रहे हैं, ये सब कुछ कर रहे हैं।
<clears throat> What else I just want to know कि मुझे ऐसा लगता है कि you know मतलब आपके बीच में uh, क्योंकि ये जो पर्सन है मुझे ऐसा लगता है बार बार आपकी लाइफ में आते हैं just to you know waste your time कि आपका सिर्फ टाइम वेस्ट करने के लिए आते हैं। और पाइसेस की लव लाइफ में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में? हमारे जो प्यारे व्यूअर्स हैं जो इतनी उम्मीद से रीडिंग को देख रहे हैं, तो पाइसेस क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं in the coming time? Of course आएंगे तो सही है पर्सन आपकी तरफ, मुझे ऐसा लगता है you know मतलब ज़रूर आएंगे, बट इट्स अबाउट अभी फ़िलहाल मुझे ऐसा लगता है इनको वक्त लग रहा है, ठीक है। डिसीजन आपकी तरफ है कि आप क्या करना चाहते हैं। काफ़ी पाइसेस मुझे ऐसा लगता है मूव ऑन कर रहे हैं, सेम स्टोरी, आप अपनी जोन में आ रहे हैं और जब आप अपनी जोन में आ जाते हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये पर्सन आ सकते हैं आपकी तरफ, you know, और आ, मतलब बात कर सकते हैं। बट अभी फ़िलहाल मुझे ऐसा लगता है it's about the garden, the abundance, अपने आप पे <clears throat> ट्रस्ट करने वाले हैं, बिलीव करने वाले हैं। और हमारे पास अबंडेंस का कार्ड आ रहा है, अपने अपने काम पे ज़्यादा फोकस्ड रहने वाले हैं पाइसेस, अपने आप को हील करने वाले हैं। तो ये एनर्जी अभी हमें आने वाले समय में दिखाई दे रही है। पर जो लोग सिंगल भी ऑफ कोर्स सिंगल के लिए है, सबके लिए है, जो वीडियो को देख रहे हैं आप टाइम स्टाम्प कर सकते हैं सिंगल्स, तो ये सबके लिए है कि येस ऑफ कोर्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अभी आने वाले समय में to heal yourself, abundance, better health, अंदरूनी हेल्थ और better in in inwards and outwards, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है। And of course giving yourself time, अपने आप को टाइम देने वाले हैं, अपने आप को हील करने वाले हैं और सब कुछ, you know. And wealth का कार्ड आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं inner, you know, inner wisdom, inner जिसे हम कहते हैं कि अंदर से ये इंसान बहुत लाजवाब, तो वो वाली एनर्जी हमें दिखाई दे रही है। चलिए अब हम देखेंगे कि पाइसेस ऑफ कोर्स ये ये डिसीजन टाइम है आपके लिए, you know, आप आप ऑफ कोर्स मतलब you are not ready, आप आप ऑप्शंस देखने वाले हैं, आपको लग, आप रेडी हैं मूव करने के लिए, you know like आपको लगता है कि ठीक है आना है आओ, आ, नहीं आना मत आओ, कोई बात नहीं। और you are like possibilities number twenty four हमारे पास दिखाई दे रहा है, एक्सप्लोरिंग न्यू पॉसिबिलिटीज़ की आपकी लाइफ में क्या हो सकता है। चलिए करियर वाइज पाइसेस के लिए पाइसेस क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, सो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, ओके, करियर वाइज मुझे ऐसा लगता है पाइसेस थोड़ा सा ड्रेन्ड या आपको खतरा है, आपको लग रहा है you know कि कैसे होगा क्या होगा, ऐसी एनर्जी हमें दिखाई दे रही है। Maybe it's about job, it's about your following your passion और व्हाट, थोड़ी सी हमें वो एक डिलेड सी एनर्जी दिखाई दे रही है, you know it's about कि चीज़ें स्लो हो रही हैं, although you are into that energy but still waiting, मुझे ऐसा लगता है वेटिंग ठीक है, आप अच्छा कर रहे हैं, आप अपनी लाइफ में आपने अचीव किया है, बट उतार चढ़ाव आते रहते हैं, ठीक है, वो आप नज़र दोष कह सकते हैं, कुछ भी है। स्टे अवे फ्रॉम पीपल, ज़्यादा डिस्कशन मत कीजिए, अपने काम पे फोकस कीजिए। हो सकता है हेल्थ की वजह से नहीं कंसंट्रेट कर पा रहे, हो सकता है चीज़ें उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। दिसंबर टाइम we are getting कि हो सकता है तब तक चीज़ें थोड़ी सी ठीक हो जाएँ। फाइनेंसेस हो सकता है थोड़े से हिले हुए हैं, things are being shaken up, ठीक है, और ऐसी एनर्जी हमें दिखाई दे रही है। बट आई थिंक आप ढूंढेंगे नए नए दरवाजे, आप नई नई चीज़ें ढूंढेंगे, कैसे आप अपने काम को तवज्जो दे सकते हैं, इंपॉर्टेंस दे सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, you know. तो वो वाली एनर्जी हमें दिखाई दे रही है पाइसेस के लिए कि ठीक है, आप अपने यूजुअल फॉर्म में आ जाएंगे, चिंता मत कीजिए, ठीक है। जो भी पाइसेस बहुत ज़्यादा वरिड हैं, आप अपनी पावर में आ जाएंगे, आप अपनी उस जोन में आ जाएंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है एक you know एक डेड एंड है और एक कुछ आप लिमिटेड सा फील कर रहे हैं। बट ऑफ कोर्स अब वो फाइनेंसेस या आपको लग रहा है कि नो चीज़ें उतनी तेज़ी से नहीं चल रही हैं या you know slow pace पे चल रही हैं, अब वो मुझे लगता है कि वो आपको सोचने पे मजबूर कर रहा है कि कैसे करें। सो समवॉट चेंजेस आ सकते हैं या करियर में कुछ चेंजेस आ सकते हैं, आप कुछ स्विच कर सकते हैं और एनीथिंग। बट यहाँ पे हमारे पास ये मैसेज है कि गिव इट अ टाइम, ठीक है। भगवान जब देते हैं तो छप्पर फाड़ के देते हैं, बट फॉर दैट तब तब तक के लिए आपको अपने पे बिलीव करना पड़ता है और आपको उस जोन में रहना पड़ता है, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स एनर्जी आ रही है, very fiery and passionate energy, okay. और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, इसका मतलब होता है कि विक्ट्री, सक्सेस, बट उसको आपको टाइम देना पड़ेगा। जस्टिस विल, जस्टिस मिलेगी आपको, ठीक है। अगर कोई मेहनत करता है तो उसका फल तो मिलता ही है, ठीक है। तो अगेन दिसंबर, जैन, you know दिसंबर का पीरियड हो सकता है आपके लिए प्रोमिनेंट हो। ओके, सो अब हम ब्लेसिंग्स देख लेते हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पे हमारे पास है सो कॉलिंग फॉर ब्लेसिंग्स की पाइसेस की तरफ क्या ब्लेसिंग्स पाइसेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं for the coming time. Of course Durga Devi, so माँ दुर्गा की उपासना कीजिए, आप आराधना कीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। यहाँ दुर्गा देवी की ब्लेसिंग्स आ रही हैं और पर्सनल एम्पावरमेंट जिसे कहते हैं ना, श्री विष्णु हरि जी भी हैं, ठीक है। तो रिसीव कीजिए ब्लेसिंग्स को। ऑफ कोर्स क्या destruction of ignorance, development of spiritual forces, suppression of negative and psychic. Of course मुझे ऐसा लगता है कि पाइसेस, कई पाइसेस हो सकता है लो फील कर रहे हो, डाउन डाउन एंग्जाइटी या पीरियड ऐसा है और सो मच गोइंग ऑन। सो <clears throat> अपने आप में फोकस कीजिए और परमात्मा को याद कीजिए, अपना डिवाइन कनेक्शन बिठाइए, स्टे ग्राउंडेड, स्टे फोकस्ड, पूजा पाठ कीजिए, आराधना कीजिए माता दुर्गा की, आपके लिए अच्छा हो सकता है। एंड ऑफ कोर्स आपको आने वाले समय में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। और गाइडेंस क्या है, गाइडेंस जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि पाइसेस के लिए क्या गाइडेंस है to deal with all this जो भी चल रहा है इस टाइम, चाहे वो रिलेशनशिप से रिलेटेड हो या करियर से रिलेटेड हो, क्या गाइडेंस है।
ओके, सो यहाँ पे ये पाइसेस एंजल्स ये कहना चाहते हैं कि प्लीज़ uh, कोई बात नहीं, चिंता मत कीजिए, ठीक है। प्रोजेक्शंस, इसका मतलब होता है एक kind of a mirroring, you know, कि जैसा आप सोचते हैं इनर आउटर, सो अपनी जो एनर्जी है वो सही दिशा में लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ओके। और कुछ के लिए हो सकता है लेजीनेस का कार्ड आ रहा है, इसका मतलब ये है कि you need to put extra efforts अभी फ़िलहाल, ठीक है। <clears throat> ये चीज़ हो सकती है। Be present in the moment, past का मत सोचिए, फ्यूचर का मत सोचिए, अभी का सोचिए और अभी का सोचकर जो भी करना है करिए। आई थिंक हो सकता है कुछ लोग फ्यूचर का बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं तो वरिड है, हो सकता है कुछ पास्ट का सोच रहे हैं इसलिए वरिड है। तो be present in the moment, अभी फ़िलहाल जो है आपके सामने उस चीज़ पे फोकस्ड रहिए, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स जो भी ये जो एक फॉगीनेस है ना, जो इल्यूजन जो क्रिएट कर रही है एनर्जी, उसमें से बाहर निकलिए। आपको उसमें से बाहर निकलना है, खुद को ही बाहर निकालना है, खुद को ही एम्पावर्ड करना है। So lot of empowerment, okay, आपको इस टाइम पे ज़रूरत है for all the Pisces people. और जो भी है ये, जो अगर कुछ है ऐसा पीरियड तो वो भी निकल जाएगा और you need to be relaxed, okay. <clears throat> So ये थी आप लोगों की beautiful beautiful reading. I hope आपको पसंद आई हो और हमें कमेंट करके बताइए कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।